22 जनवरी को अयोध्या में राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा है जिसकी तैयारियां उत्राखंड में भी चल रही है। सीम धामी ने इसको लेकर निर्देश भी दिये हैं। सबसे खास बात है कि उत्राखंड के 258 लोगों को नियोता दिया गया है जिसमें भाजपा के कई नेता भी शामिल है। लाखों लोगों का त्याज, बलिदान, लाखों नागरिकों का, संतों का, इसमें योगदान, और उसके बाद अंततह रहसुआ अवसर 143 तरोड भारत वास्यों को देखने को मिलवा है। हम सब गर्वित हैं कि हमारे जीवन काल में हमको यह अवसर देखने को मिला है। कि 22 जनवरी को अगवान राममला अपने इस्तान पर विराजित होने वाले हैं, इसके परती लोगों में अपार उक्सा है। अख्षत वित्रन के कारिकम देश भर में, कोने-कोने में, महिलाए स्वैम की प्रेणडा से, इस रब कारिकमों में जुटी विए। मंदिरों में राम के भलन, राम दक्षा स्तोत्र सुंदरकांड के आयोजन हो रहे हैं, अखंत रामयन के काठ हो रहे हैं, भव्य सोभाय आत्राय निकाली जा रहे हैं।